हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल मैथ विद मस्ती में। आइए हम करते हैं प्रश्न पाँच। चार प्रश्न हमने पिछली वीडियो में करे थे, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। प्रस्तुत कहानी में प्रेमचंद ने गधे की किन स्वभावगत विशेषताओं के आधार पर उसके प्रति रूढ़ अर्थ मूर्ख का प्रयोग न करे किसी नए अर्थ की ओर संकेत किया है? उत्तर है इसका, प्राय गधे को, जैसे आपने देखा होगा कि हम कभी किसी को मूर्ख कहना चाहते हैं तो हम उसे गधा कह देते हैं कि जैसे जैसे उदाहरण के लिए कि गधे को कुछ काम नहीं आता। इसलिए हम देखते चलो, गधे को पशुओं में सर्वाधिक मूर्ख माना जाता है। जब हमें किसी को मूर्ख कहना होता है तो हम उसे गधा कह देते हैं, परंतु लेखक को, लेखक के अनुसार यह ऐसे नहीं है। लेखक कहता है कि मेरे अनुसार यह बिल्कुल ठीक नहीं है, क्योंकि गधा अपने सीधेपन और सहिष्णुता के कारण, ये गधा बहुत सीधा होता है, उसके कारण किसी को हानि नहीं पहुंचाता, मतलब किसी को दुख नहीं पहुंचाता। दूसरे जानवर तो कभी कभार क्रोध कर भी देते हैं, लेकिन गधा हमेशा क्रोध से दूर रहता है। केवल वैशाख के महीने में वह थोड़ा बहुत खुश दिखाई देता है। वह सुख दुख लाभ हानि में एक समान रहता है, यानी चाहे सुख हो चाहे दुख हो, वो एक ही समान रहता है। इसलिए उसमें ऋषि मुनियों के सद्गुण चरम सीमा पर देखे जाते हैं। अतः प्रस्तुत कहानी में प्रेमचंद गधे की उपयुक्त स्वभावगत विशेषताओं के आधार पर उसके प्रति रूढ़ अर्थ मूर्ख का प्रयोग न कर उसके लिए सीधा सरल व सहिष्णु अर्थ की ओर संकेत करते हैं। आइए हम छठा प्रश्न देखते हैं। छठा प्रश्न है, लेकिन औरत जात पर सींग चलाना मना है, यह भूल जाते हैं। लेकिन सींग चलाना मना है, यह भूल जाते हैं। हीरा के इस कथन के माध्यम में स्त्री के प्रति प्रेमचंद के दृष्टिकोण को स्पष्ट कीजिए। तो हम इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर है, साहित्य में प्राय साहित्यकार का दृष्टिकोण उसके किसी न किसी पात्र के चरित्र अथवा कथन के माध्यम से प्रकट होता है। हीरा के द्वारा मोती को कहे गए उपयुक्त कथन के माध्यम से भी साहित्यकार प्रेमचंद का स्त्री के प्रति यह दृष्टिकोण स्पष्ट होता है कि वे स्त्री जाति का अत्यधिक सम्मान करते हैं, कि वे प्रेमचंद जी स्त्री जाति का बहुत सम्मान करते हैं। वे कभी किसी की परिस्थिति में नारी को हीन दृष्टि से नहीं देखते थे। उनके अनुसार नारी को मारना व पीटना कोई बहादुरी का काम नहीं था, अपितु वे इससे भारतीय संस्कृति के विपरीत समझते थे। तो हमारे प्रश्न यहीं खत्म होता है। अगला देखते हैं हम सातवां प्रश्न। इतना तो ही हो, इतना तो हो ही गया कि नौ दस प्राणियों की जान बच गई, वे सब तो आशीर्वाद देंगे। मोती के इस कथन के आलोक में उसकी विशेषताएं बताइए। आंसर है इसका दोस्तों, इस कथन से यह पता चलता है कि मोती में परोपकार की भावना है। वह खांजी हो कांजीहोस बाड़े की कच्ची दीवार को सींग मारकर तोड़ देता है। फलस्वरूप नौ दस जानवर वहाँ से निकलकर भाग जाते हैं। वस्तुतः मोती फंस, फंसे हुए प्राणियों की सहायता करने में विश्वास करता है। उसे इस बात से बहुत संतुष्टि मिलती है मतलब उसे उस बात से बहुत आनंद मिलती है, बहुत आनंद मिलता है कि उसके इस प्रयास से नौ दस प्राणियों की जान बच गई। इसी प्रकार वह छोटी बालिका को कष्ट देने वाली उसकी सौतेली माँ को भी सींग मारकर मार मार डालना चाहता है, क्योंकि वह उस छोटी बच्ची के साथ सौतेला व्यवहार करती थी। परंतु हीरा के कहने पर ऐसा नहीं करता। यही नहीं, वह एक सच्चा मित्र भी है। यही कारण है कि कांजीहोस से भाग सकने की स्थिति में होने पर भी वह रस्सी से जकड़े हुए अपने साथी हीरा को अकेला छोड़कर नहीं भागता और पकड़ा जाता है। परोपकार की भावना, सच्ची मैत्री भावना, निर्बलों व असहायों से सहयोग करने की भावना मोती के चरित्र की मुख्य विशेषताएँ। तो हमारा ये यही ख़त्म होते हैं। तो हमारे तीन प्रश्न रह गए हैं, वो हम अगली वीडियो में करेंगे। और पहले चार प्रश्न हमने पिछली वीडियो में कराए थे, उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।